Hello and welcome back my dear students, आप सभी को फिर से अपना youtube channel Maa Asha E S point में स्वागत है। दोस्तों आज की क्लास में मैं आपको 10th class के Biology के प्रथम चैप्टर जैव प्रक्रम पोषण के जितने भी long एवं short क्वेश्चन है एवं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है सबको इस वीडियो में explain करने वाले हैं। आप इसको ध्यान से देखेंगे और अपने कॉपी पर नोट करके याद करेंगे। तो प्रथम सवाल क्या है कि जैव प्रक्रम किसे कहते हैं। प्रथम क्वेश्चन है कि जैव प्रक्रम किसे कहते हैं। तो वे सारी क्रियाएं जिनके द्वारा जीवों का अनुरक्षण होता है उसे जैव प्रक्रम कहते हैं। क्या कहते हैं कि वे सारी क्रियाएं जिनके द्वारा जीवों का अनुरक्षण होता है, जिसको कहते हैं मेंटेनेंस होता है। मेंटेनेंस होता है मतलब वे क्रियाएं जिसके द्वारा जीव का मेंटेनेंस, खाना पीना रहना सारे चीज़ का किया जाता है उसे हम जैव प्रक्रम कहते हैं। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। अब स्टार पॉइंट क्या है, जैविक प्रक्रियाओं के संचालन, वृद्धि, टूट फूट को रोकने आदि कार्यों के लिए जीवों को ऊर्जा की आवश्यकता होती है। अब आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जीवों जैविक प्रक्रिया के संचालन, वृद्धि, टूट फूट को रोकने आदि कार्यों के लिए किस चीज़ की आवश्यकता होती है। तो क्या होगा इसका ऑप्शन, इसका होगा ऊर्जा की आवश्यकता होती है। अब आगे है कि ऊर्जा प्राप्त करने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत होती है। आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि ऊर्जा प्राप्त करने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत होता है। तो क्या होगा, खाद्य पदार्थों की ज़रूरत होती है। किसके लिए? ऊर्जा प्राप्त करने के लिए खाद्य पदार्थों की ज़रूरत होती है। बिना खाद्य पदार्थ का ऊर्जा थोड़ा तैयार होगा। आगे क्या क्वेश्चन है कि पोषण क्या है। पोषण क्या है? तो पोषण वह विधि जिससे जीव पोषक तत्वों को ग्रहण कर उनका उपयोग करते हैं उसे पोषण कहते हैं। क्या कहते हैं? वह विधि जिससे जीव पोषक तत्वों को ग्रहण कर, पोषक तत्व के जितने भी हैं ना उसको ग्रहण कर उसका उपयोग करते हैं उसे हम पोषण कहते हैं। तो जीवों में पोषण कितने विधियों द्वारा होती है? आपको क्वेश्चन इस टाइप से पूछेगा कि जीवों में पोषण कितने विधियों द्वारा होती है, तो इसका आंसर क्या होगा? जीवों में पोषण, पोषण मुख्यतः दो विधियों द्वारा होती है। प्रथम क्या है? स्वपोषण, और दूसरा क्या है? परपोषण।
देखिए स्वपोषण को क्या कहते हैं? ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशंस, और दूसरा क्या है? Heterotrophic nutrition. अब क्वेश्चन है कि देखिए कभी-कभी ऐसे क्वेश्चन पूछता है कि ऑटोट्रॉफिक क्या है, तो आपको पता रहेगा तब उनकी स्वपोषण को ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन कहते हैं और परपोषण को हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन कहते हैं। आपको क्वेश्चन ऐसे इंग्लिश में, इंग्लिश का रहेगा, आपको हिंदी में लिख के पूछ देगा। अब आगे क्वेश्चन है कि स्वपोषण किसे कहते हैं? स्वपोषण किसे कहते हैं? तो पोषण की वह प्रक्रिया जिसमें जीव अन्य जीवों पर निर्भर न रहकर अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करके प्राप्त करते हैं उसे स्वपोषण कहते हैं। कहते हैं कि वह प्रक्रिया जिसमें जीव किसी दूसरे जीव पर निर्भर न रहकर अपना भोजन खुद संश्लेषित कर प्राप्त करते हैं उसे हम स्वपोषण कहते हैं। जैसे पेड़ पौधे क्या करते हैं, अपना भोजन सु मतलब स्वयं ही संश्लेषित करते हैं कि नहीं करते हैं? आप हमें बताएंगे मानव क्या है, स्वपोषी जीव या परपोषी जीव। अब आगे क्वेश्चन है कि ऑटोट्रॉफ, ऑटोट्रॉफ शब्द की उत्पत्ति हमने पहले बताया थे ना, स्वपोषण का इंग्लिश होता है ऑटोट्रॉफ, ठीक। तो क्या होगा इसका, कहते हैं कि इसके शब्द की उत्पत्ति कहाँ से भी आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ऑटोट्रॉफ शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई, तो ऑटोट्रॉफ शब्द की उत्पत्ति ग्रीक के दो शब्दों ऑटो और ट्रॉप से हुई है। किससे? ऑटो और ट्रॉप से। आपको क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जाएगा ऑटो और ट्रॉप की उत्पत्ति किस शब्द से हुई, तो क्या होगा? ग्रीक शब्द से हुई है इसका। और इसका अर्थ क्या होता है, आपसे क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि ऑटोट्रॉफ का अर्थ क्या होता है। तो ऑटोट्रॉफ का मतलब होता है स्व और पोषण। ऑटो का मतलब क्या हो गया? स्व, और ट्रॉप का मतलब क्या हो गया? पोषण, अर्थात स्वपोषण। ऑटो का अर्थ क्या हो गया? सेल्फ, स्व या स्वतः। और ट्रॉप का अर्थ क्या हो गया? न्यूट्रिशन मतलब पोषण। अब आगे क्वेश्चन है कि स्वपोषी ऑटोट्रॉफ्स किसे कहते हैं? तो वैसे जीव जो भोजन के लिए अन्य जीवों पर निर्भर न रहकर अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करते हैं उसे स्वपोषी कहते हैं। वह जीव जो अपना भोजन के लिए किसी दूसरे पर निर्भर नहीं रहते हैं उसे हम क्या कहते हैं? स्वपोषी कहते हैं। जैसे सभी हरे पौधे इत्यादि। सभी हरे पौधे क्या है? इसका ही उदाहरण है स्वपोषण का ही। अब आगे क्वेश्चन है कि सभी हरे पौधे स्वपोषी होते हैं क्यों? सभी हरे पौधे स्वपोषी होते हैं क्यों होते हैं स्वपोषी?
तो सभी हरे पौधे, चूंकि सभी हरे पौधे में हरित लवक पाए जाते हैं, जिसके कारण हरे पौधे अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण विधि द्वारा संयम संश्लेषित करते हैं, इसलिए सभी हरे पौधे स्वपोषी होते हैं। क्या कहते हैं कि हरे पौधे जो होते हैं ना, वो अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण विधि द्वारा स्वयं मतलब खुद से संश्लेषित करते हैं, इसलिए सभी हरे पौधे क्या होते हैं, स्वपोषी होते हैं। अब आगे क्वेश्चन है कि पौधों का रंग हरा दिखता है क्यों? आखिर ये पौधों का रंग हरा क्यों दिखता है? इसका आंसर क्या होगा? तो पौधों का रंग हरा क्लोरोफिल के उपस्थिति के कारण दिखता है। किसके कारण? पौधों का रंग हरा क्लोरोफिल के उपस्थिति के कारण दिखता है। अब आगे है स्वपोषण किसे कहते हैं? स्वपोषण किसे कहते हैं? तो इसका आंसर क्या होगा? पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं संश्लेषित न कर किसी न किसी रूप से अन्य स्रोतों से प्राप्त करते हैं, उसे स्व परपोषण कहते हैं। क्या कहते हैं? पोषण की वह विधि, क्या है यहाँ? परपोषण, पर मतलब दूसरा, दूसरा पर निर्भर रहने वाले को हम परपोषण कहेंगे। और स्व मतलब क्या होता है? अपना, स्व मतलब खुद का। तो क्या होगा? परपोषण की वह विधि, पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं संश्लेषित न कर किसी न किसी रूप से अन्य स्रोतों से प्राप्त करते हैं, उसे हम परपोषण कहते हैं। अब आगे क्वेश्चन है कि परपोषी किसे कहते हैं? तो वैसे जीव जो अपने भोजन के लिए किसी रूप में अन्य जीवों पर आश्रित होती है। अब आगे क्वेश्चन है कि परपोषी किसे कहते हैं? वैसे जीव जो अपने भोजन के लिए किसी रूप में अन्य जीवों पर आश्रित होती है, उसे हम परपोषी कहते हैं। हेटेरोट्रॉफिक शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा हेटेरो और ट्रॉफिक से हुई है, जिसका अर्थ होता है परपोषण, अर्थात हेटेरो का अर्थ डिफरेंट ऑफ अदर, अर्थात विषम या भिन्न या पर, और ट्रॉप का अर्थ क्या होता है? न्यूट्रिशन या यानी पोषण। इसका कहने का मतलब ये है, अपने हम जो यहाँ पे स्टार पॉइंट लिखे हैं, अगर आपसे क्वेश्चन कर दिया जाए कि हेटेरोट्रॉफिक शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई, तो क्या हो गया? हेटेरो और ट्रॉफिक ग्रीक भाषा के दो शब्द है उससे हुई है, जिसका अर्थ होता है प्रपोषण। अब आगे क्वेश्चन क्या है कि समस्त जीव तथा कवक पौधों की तरह अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करने में सक्षम नहीं होते, क्यों? कहते हैं कि समस्त जंतु तथा कवक पौधों की तरह अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करने में सक्षम नहीं होते हैं, क्यों? क्योंकि क्लोरोफिल की अनुपस्थिति के कारण, क्योंकि उसमें क्लोरोफिल नहीं होता है। इसका आंसर क्या होगा? क्लोरोफिल की अनुपस्थिति के कारण। अब आगे है, परपोषण कितने प्रकार के होते हैं? अब हमने पोषण पढ़े, पोषण के भेद पढ़े। अब कहते हैं कि परपोषण, दूसरा पोषण दो प्रकार के होते हैं, स्वपोषण और परपोषण। वो तभी पर स्वपोषण पढ़ रहे थे, अब क्या है ये परपोषण कितने प्रकार के होते हैं? तभी हमने स्वपोषण के प्रकार पढ़े, अब परपोषण के प्रकार पढ़ते हैं। परपोषण मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। एक है मृतजीवी पोषण, दूसरा है परजीवी पोषण और तीसरा है प्राणी संपोषण। तो मृतजीवी पोषण किसे कहते हैं? तो वह पोषण जिसमें मृत जंतुओं और पौधों के शरीर से अपना भोजन अपने शरीर की सतह से धूलित कार्बनिक पदार्थों के रूप में अवशेषित करते हैं, उसे हम मृतजीवी पोषण कहते हैं। क्या का क्या बोले? देखिए, वह पोषण जिसमें मृत जंतुओं और पौधों के शरीर से अपना भोजन, मृत जंतुओं और पौधों के शरीर से अपना भोजन अपने शरीर की सतह से घुलित कार्बनिक पदार्थों के रूप में अवशोषित करते हैं, उसे हम मृतजीवी पोषण कहते हैं। अब आगे क्वेश्चन है कि मृतजीवी किसे कहते हैं? तो वैसे जीव जो अपना भोजन मृत जीवों पोषण के द्वारा प्राप्त करते हैं उसे हम मृत जीव कहते हैं, जैसे कवक, प्रोटोजोआ, बैक्टीरिया। अब आगे क्वेश्चन है, मृत जीवी अपना भोजन मुख्यतः तरल अवस्था में किसके द्वारा ग्रहण करता है? मृत जीव जो है अपना भोजन, मृत जीव अपना भोजन किस अवस्था में अवशोषण के द्वारा ग्रहण करता है? तो तरल अवस्था के द्वारा। क्या होता है इसका? तरल अवस्था के द्वारा। एक क्वेश्चन क्या था, मृत जीवी अपना भोजन मुख्यतः तरल अवस्था में किसके द्वारा ग्रहण करता है? तो अवशोषण के द्वारा ग्रहण करता है। और दूसरा है, मृत जीवी अपना भोजन किस अवस्था में अवशोषण के द्वारा ग्रहण करता है? तो इसका होगा तरल अवस्था में। तरल अवस्था में होता है, होता है ना ठोस, द्रव, गैस, है ना, तरल अवस्था में, ये तरल की अवस्था में होता है। अब आगे क्या है, मृत जीवों को क्या कहा जाता है? तो अपघटक भी कहा जाता है। मृत जीवों को, मृत जीवों को अपघटक भी कहा जाता है।
अब है परजीवी पोषण किसे कहते हैं? परजीवी पोषण किसे कहते हैं? वह पोषण जिसमें जीव दूसरे प्राणी के संपर्क में अस्थाई या अस्थायी रूप से रहकर उससे अपना भोजन प्राप्त करते हैं, उसे परजीवी पोषण कहते हैं। परजीवी पोषण किसे कहते हैं? इसका सटीक आंसर देखिए क्या लिखा है। वह पोषण जिसमें जीव दूसरे प्राणी के संपर्क में अस्थाई या अस्थायी रूप से रहकर उससे अपना भोजन प्राप्त करते हैं, उसे परजीवी पोषण कहते हैं। जैसे कवक हो गया, जीवाणु हो गया, अमरबेल हो गया, पौधा, गोलाकृमि, हुकवर्म एवं अमीबा इत्यादि, ये सभी क्या है, इसका उदाहरण है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पैरासाइट शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? तो क्या होगा, शब्द ग्रीक के दो शब्द पारा और साइट से बना है, जिसका अर्थ होता है पारा या बगल में पोषण, अर्थात पारा पास बगल या पार्श्विक सिटोस का अर्थ क्या क्या पोषण, या इसका मतलब क्या, पास में पोषण। अब आगे है परजीवी किसे कहते हैं? वह जीव जो अपना भोजन अन्य प्राणी के शरीर में मौजूद कार्बनिक पदार्थ से प्राप्त करता है, उसे हम परजीवी कहते हैं। परजीवी किसे कहते हैं? पैरासाइट्स किसे कहते हैं? तो क्या होगा, वह जीव जो अपना भोजन अन्य प्राणी के शरीर में मौजूद कार्बनिक पदार्थ से प्राप्त करता है, उसे हम परजीवी कहते हैं। परजीवी पौधे जैसे अमरबेल, अमरबेल होता है ना परजीवी पौधे, और दूसरा क्या, परजीवी जंतु, एंट अमीबा, कवक, गोलाकृमि, मलेरिया इत्यादि, ये सब क्या है, परजीवी जीव है। अब आगे क्या है, पोषी किसे कहते हैं? पोषी होस्ट किसे कहते हैं? इसका आंसर क्या होगा, वह जीव जिसके शरीर से परजीवी अपना भोजन प्राप्त करते हैं, उसे हम पोषी कहते हैं। अब आगे है प्राणी संपोषण किसे कहते हैं? पोषण की वह विधि जिसमें प्राणी अपना भोजन ठोस या तरल के रूप में जंतुओं के भोजन ग्रहण करने की विधि द्वारा ग्रहण करते हैं, उसे हम प्राणी संपोषण कहते हैं। प्राणी संपोषण है ना, प्राणी यहाँ संपोषण मतलब पोषण की वह विधि जिसमें प्राणी अपना भोजन ठोस या तरल के रूप में, ठोस या तरल के रूप में जंतुओं के भोजन ग्रहण करने की विधि द्वारा ग्रहण करते हैं, उसे हम प्राणी संपोषण कहते हैं। जैसे क्या हो गया, अमीबा हो गया, मेढक हो गया, मनुष्य इत्यादि, ये सब क्या है, प्राणी संपोषण है। अब आ, आगे है होलोजो जोइक शब्द ग्रीक के दो शब्दों होलो और जोइक जोइक से बना है। आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है ना कि होलोजोइक शब्द की उत्पत्ति किससे हुई है, तो ग्रीक शब्द के दो, ग्रीक के दो शब्द होलो और जोइक से बना है। अब आगे क्वेश्चन है कि प्राणी समभोजी किसे कहते हैं, तो वैसे जीव जिनमें प्राणी समपोषण विधि से पोषण होता है उसे हम प्राणी समभोजी कहते हैं। वैसे जीव जिनमें प्राणी संपोषण विधि से पोषण होता है उसे हम क्या कहेंगे, प्राणी समभोजी जीव कहते हैं। किन पौधों को स्वपोषी कहते हैं, तो पोषण के आधार पर उन पौधों को पोषण कहा जाता है, स्वपोषी कहा जाता है जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। अब आगे क्वेश्चन क्या है, वे पौधे जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं करते हैं उसे कितने वर्गों में बांटा गया है। कहते हैं कि जो अपना भोजन स्वयं संश्लेषित नहीं करते हैं, मतलब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं करते हैं, उसे कितने वर्गों में बांटा गया है, तो वैसे पौधे जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं करते उसे दो वर्गों में बांटा गया है। प्रथम क्या है, मृतजीवी पौधे जैसे गोबर छत्ता इत्यादि। दूसरा क्या है, परजीवी पौधे जैसे अमरबेल इत्यादि। अब आगे है प्रकाश संश्लेषण किसे कहते हैं, वीवीआई क्वेश्चन है, ये पूछ सकता है। तो वह प्रक्रिया जिसके द्वारा पौधों अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करते हैं उसे प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। अर्थात वह प्रक्रिया जिसके द्वारा पौधे अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। या इसको आप ऐसे भी याद कर सकते हैं, वह प्रक्रिया जिसमें हरे पौधे सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में मिट्टी से जल एवं खनिज लवण, वायु से कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त करते हैं एवं पत्तियों में उपस्थित क्लोरोफिल की सहायता से अपना भोजन स्वयं बनाते हैं उसे हम क्या कहते हैं, प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। देखिए ये प्रकाश संश्लेषण बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है। आगे क्वेश्चन क्या है, देखिए अभी तक अगर आपने हमारे youtube channel को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन को भी दबाएं, और अगर अच्छा लग रहा है तो आप अपने दोस्तों को भी शेयर करें। और इसका आंसर अगर आपने कोई ट्रिक जानते होंगे इसको याद करने का तो आप हमें सेंड करेंगे। अब इसका सूत्र होता है Twelve H two O plus six C O two. सूर्य की प्रकाश क्लोरोफिल की उपस्थिति में क्या होगा? C six H twelve O six plus six H two O plus six O two का निर्माण होगा। आपको ऐसे भी क्वेश्चन कर सकता है कि प्रकाश संश्लेषण की पूरी प्रक्रिया का एक रासायनिक सूत्र लिखे, तो क्या होगा? आपको यही लिखना होगा।